नमस्कार दोस्तों, Mission Learning में स्वागत है आपका। आज हम लोग जियोग्राफी के मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक सौर मंडल solar system को डिस्कस करेंगे। यहाँ से super TET, PCS, SSC, banks, railway अन्य सभी एग्जाम्स में दो या तीन नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आइए डिस्कस करते हैं सौर मंडल एवं ब्रह्मांड। दोस्तों, सौर मंडल से पहले हम लोग ब्रह्मांड को समझेंगे कि ब्रह्मांड क्या है, फिर इसके बाद डिस्कस करेंगे solar system को। तो आइए समझते हैं ब्रह्मांड। ब्रह्मांड universe को कहा जाता है दोस्तों। तो किसी भी ब्रह्मांड में क्या पृथ्वी, ग्रह, उपग्रह, सौरमंडल, तारों एवं आकाशगंगाओं के सम्मिलित पुंज को क्या बोलते हैं? ब्रह्मांड। दोस्तों तो अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ब्रह्मांड के अंतर्गत पृथ्वी भी आती है, आपका अर्थ प्लेनेट हो गया, प्लेनेट हो गए, उपग्रह हो गए, सौरमंडल और जो स्टार्स हैं और गैलेक्सीज हैं, इन सभी के सम्मिलित पुंज को हम क्या कह सकते हैं दोस्तों? ब्रह्मांड कह सकते हैं। तो ये बात तो समझ गए आप कि ब्रह्मांड क्या है। फिर इसके बाद ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहते हैं, ये भी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कॉस्मोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कॉस्मोलॉजी। आइए समझते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, आधुनिक खगोल शास्त्र का पिता किसे कहा जाता है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कॉपरनिकस को। यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा? कॉपरनिकस। यानी आधुनिक खगोल शास्त्र के पिता कौन है? कॉपरनिकस। अब सबसे बड़ी बात क्या है कि सौरमंडल में किस आकाशगंगा में हम लोग हैं, क्या सौरमंडल की किस आकाशगंगा में हम लोग हैं? तो दुग्ध मेखला, जिसे हम बोलते हैं मिल्की वे। यानी हम लोगों की जो आकाशगंगा है उसको वो कहा जाता है मिल्की वे। क्या कहा जाता है? मिल्की वे। और मिल्की वे जो आपका है, इसी में एक solar system है जिसको आगे डिस्कस करेंगे। आइए समझते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए पूछा जाता है, महाविस्फोट सिद्धांत किसने दिया था? या इसी को कहा जाता है बिग बैंग थ्योरी। ये जॉर्ज लेमेंतेरे ने इस थ्योरी को दिया था। दोस्तों महाविस्फोट सिद्धांत किसने दिया, ये इंपॉर्टेंट है, जॉर्ज लेमेंतेरे ने। ग्रहों के गति के नियम किसने दिए थे, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, केपलर ने दिए थे। याद रखना है आपको, ग्रहों के गति का नियम किसने दिया था, तो केपलर ने दिया था। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ब्रह्मांड में लगभग कितनी आकाशगंगाएं दोस्तों? तो सौ अरब आकाशगंगाओं का समूह है universe में। ये बात तो समझ गए आप। फिर दोस्तों ग्रह क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, ग्रह किसे कहा जाता है? ग्रह कैसे होते हैं? तारों से छोटे होते हैं, इनमें स्वयं का प्रकाश नहीं होता है, ये सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। और क्या है, तारों से छोटे होते हैं, स्वयं का प्रकाश नहीं होता है, ये इंपॉर्टेंट बात है। साथ ही साथ ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं। ग्रह किसकी परिक्रमा करते हैं? तो सूर्य की परिक्रमा करते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात है, सूर्य के प्रकाश से कौन प्रकाशित होता है? तो ग्रह प्रकाशित होते हैं या प्लेनेट प्रकाशित होते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है, सैटेलाइट किसे कहते हैं दोस्तों? तो सैटेलाइट क्या है, बेआकाशीय पिंड जो ग्रहों की परिक्रमा करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? सैटेलाइट बोलते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, सैटेलाइट किसकी परिक्रमा करते हैं? तो प्लेनेट की परिक्रमा करते हैं या ग्रहों की परिक्रमा करते हैं, उन्हें हम सैटेलाइट कहते हैं। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पर एग्जाम में बनता है कि कौन से ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई भी सैटेलाइट नहीं है। तो याद रखना है आपको दोस्तों, बुध और शुक्र ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई भी सैटेलाइट नहीं है, कोई भी उपग्रह नहीं है।
जबकि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है, याद रखना, मून या चंद्रमा इसे बोलते हैं। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह किसे कहा जाता है? तो चंद्रमा को कहा जाता है, जबकि बुध और शुक्र के कोई भी उपग्रह नहीं है। ये बात आपके समझ में आ गई होगी दोस्तों। अब आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, इनके भी पास क्या नहीं होता है? तो स्वयं का प्रकाश नहीं होता है। ये भी आ, क्या कह सकते हैं, सूर्य के प्रकाश से ही चमकते हैं। कौन? तो उपग्रह। आइए अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न समझते हैं। सौ solar system क्या है या सौर मंडल क्या है? देखिए सौर मंडल में सबसे जो प्रमुख है वो क्या है? सन है। यानी सबसे केंद्र बिंदु में क्या होता है? तो सूर्य होता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, सूर्य के कोर में क्या क्या उपस्थित है? तो हीलियम और हाइड्रोजन दो मुख्य एलिमेंट हैं, जिसमें सर्वाधिक मात्रा में हाइड्रोजन है। किसमें? सूर्य में। तो हाइड्रोजन इकहत्तर परसेंट, जबकि हीलियम कितने परसेंट पाया जाता है? छब्बीस परसेंट। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सूर्य के अंदर कौन सी कौन सी क्रिया होती है? तो नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है। लगातार ऊर्जा प्रोड्यूस करता है सूर्य, ये किस क्रिया द्वारा उत्पन्न करता है? तो नाभिकीय संलयन विधि द्वारा। हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित होता है, हीलियम हाइड्रोजन में परिवर्तित होता है। लगातार ऊर्जा का स्रोत हमारी पृथ्वी पर जो उपलब्ध है वो सूर्य की वजह से है। अब सबसे इंपॉर्टेंट एक और प्रश्न बनता है, पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितने किलोमीटर है? तो पंद्रह करोड़ किलोमीटर आंसर होगा आपका पृथ्वी से सूर्य की दूरी। जबकि सूर्य गैलेक्सी का पूरा चक्कर लगाने में, सूर्य किसकी गैलेक्सी का पूरा चक्कर लगाने में पच्चीस साल लगते हैं। एक गैलेक्सी का सूर्य चक्कर लगाता है तो उसको पच्चीस वर्ष लगते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। प्रकाश वर्ष क्या होता है दोस्तों, ये भी खास टर्मिनोलॉजी है। और सूर्य का प्रकाश किसके बराबर है? तो नौ दशमलव चार छः गुणे दस की पावर बारह, यानी एक प्रकाश वर्ष कितने दूरी होती है? तो नौ दशमलव चार छः गुणे दस की बारह किलोमीटर दूरी होती है एक प्रकाश वर्ष में। सूर्य का ताप सर्वाधिक कितना होता है? तो छः हज़ार डिग्री होता है सूर्य के कोड में, छः हज़ार डिग्री टेम्परेचर होता है सूर्य के क्रोड में, ये भी इम्पोर्टेंट है। आइए अब समझते हैं, ये जो फोटोस्फीयर रीजन होता है इसमें छः हज़ार डिग्री टेम्परेचर होता है। सूर्य कैसा तारा है, ये एग्जाम में पूछा गया है। सूर्य एक नवीन तारा है, इसकी आयु कितनी है? पाँच खरब वर्ष। कितनी? सूर्य कैसा है? नवीन तारा है एवं सूर्य एक पीला तारा है। ये दोनों इंपॉर्टेंट बातें हैं। सूर्य कैसा तारा है? तो पीली रोशनी होती है, इसीलिए पीला तारा बोलते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो हमारा solar system है, solar system यानी सूर्य के पास सबसे निकटतम जो ग्रह है आपका, उसे हम क्या बोलते हैं? बुध बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बुध। और इसके बाद आपका सेकंड जो आपका ग्रह है इसे हम वीनस बोलते हैं, यानी शुक्र। और साथ ही साथ फिर अर्थ है, फिर इसके बाद आपका मार्स है। मार्स मीन्स मंगल हो गया दोस्तों। तो सूर्य के सबसे निकट स्थित जो ग्रह हैं उन्हें हम आंतरिक ग्रह या पार्थिव ग्रह भी बोलते हैं। सूर्य के सबसे निकट जो ग्रह होते हैं उन्हें कौन सा ग्रह कहा जाता है? तो आंतरिक ग्रह कहा जाता है। इसी ग्रह को हम पार्थिव ग्रह भी बोलते हैं, याद रखना आप दोस्तों। तो मरकरी हो गया, वीनस हो गया, अर्थ हो गया, मार्स हो गया।
अब सबसे इम्पोर्टेंट बात है, चार कौन से ग्रह हैं बीच में तो आपकी एस्टेरॉयड पाए जाते हैं, सभी लोग जानते हैं एस्टेरॉयड, आगे डिस्कस करेंगे एस्टेरॉयड क्या होता है। क्षुद्र ग्रह इसे बोलते हैं। तो एस्टेरॉयड की एक पट्टी आपको मिलेगी यानी मंगल और बृहस्पति के बीच में, जिन्हें हम क्षुद्र ग्रह बोलते हैं। और उनके बाद जो चार ग्रह आपके पाए जाते हैं उन्हें हम जोवियन ग्रह या बाह्य ग्रह बोलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका, आपसे एग्जाम में पूछेगा कौन सा निम्न में जोवियन ग्रह नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए जोवियन ग्रह कौन कौन से हैं। तो जुपिटर यानी बृहस्पति को, सैटर्न मीन्स होता है शनि ग्रह को, और साथ ही साथ यूरेनस और नेपच्यून, ये आपके बाह्य ग्रह या जोवियन ग्रह कहे जाते हैं। आइए अब डिस्कस कर लेते हैं सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह किसे कहा जाता है, तो आंसर हो जाएगा बुध ग्रह को। किसको कहा जाता है? तो बुध ग्रह को कहा जाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वायुमंडल नहीं होने के कारण सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह या काफ़ी गर्म रातें बहुत ठंडी होती हैं, दिन गर्म रातें ठंडी होती हैं। किस ग्रह की? तो बुध ग्रह की। कक्षीय गति कितनी है इसकी दोस्तों? तो 48 किलोमीटर पर सेकेंड है। आपसे एग्जाम में पूछेगा बुध ग्रह की कक्षीय गति कितनी है, तो 48 किलोमीटर पर सेकेंड। सूर्य का परिक्रमण काल कितना है? तो सूर्य का परिक्रमण काल 88 दिन है। यानी बुध ग्रह का जो परिक्रमण काल है वो कितना है? तो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता है तो 88 दिन लगते हैं इसको। और बुध ग्रह पर अभियान कौन कौन से किए हैं? तो नासा मिशन, मेरिनर और मेरिनर टेन और मैसेंजर यान। तो मुख्य रूप से तीन मिशन बुध ग्रह पर हुए हैं अभी तक, नासा मिशन, मेरिनर टेन और मैसेंजर यान। ये भी इंपॉर्टेंट बात है, आपको समझनी है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आप थोड़ा क्रम समझ लेते हैं। सूर्य के सबसे निकट हमने अभी बोला था बुध ग्रह, फिर इसके बाद सेकंड नंबर पर शुक्र है और तीसरे नंबर पर पृथ्वी और फिर इसके बाद मंगल ग्रह। जबकि इसके बाद ये जो आपको चित्र में दिखाई दे रही है ये क्षुद्र ग्रहों की पट्टी है और आपसे एग्जाम में पूछेगा क्षुद्र ग्रहों की पट्टी या एस्टेरॉयड किसके मध्य पाए जाते हैं, तो बृहस्पति और मंगल के मध्य क्या पाए जाते हैं, एस्टेरॉयड पाया जाता है। हम लोगों ने समझा था सब, यानी सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो बृहस्पति। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लगा लीजिए। जबकि बृहस्पति से छोटा ग्रह कौन सा है, तो शनि है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, और लास्ट में अंतिम में कौन कौन से, तो अरुण वरुण ग्रह आपके ये जोवियन ग्रह कहलाते हैं। यानी बृहस्पति, शनि, अरुण वरुण ये जोवियन ग्रह, इन्हीं को बाह्य ग्रह बोलते हैं। जबकि आंतरिक ग्रह आप समझिए गए, पार्थिव या आंतरिक ग्रह यानी बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। अब आइए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं बुध ग्रह के विषय में और कुछ खास बातें। सूर्य से दूरी कितनी है? 5.8 करोड़ किलोमीटर है। 5.8 करोड़ किलोमीटर यानी सूर्य से बुध की दूरी है। साथ ही दिन का ताप यहाँ पर कितना होता है? 390 डिग्री होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपसे पूछेगा बुध ग्रह का तापमान दिन में कितना होता है? तीन सौ नब्बे डिग्री। साथ ही साथ रात्रि का ताप ताप कितना होता है? तो 170 डिग्री आंसर आपका होगा। और कक्षीय गति कितनी है दोस्तों? तो 48 किलोमीटर पर सेकंड। सूर्य की परिक्रमा करने में लगा समय कितना है? तो अट्ठासी दिन है, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। सबसे कम समय में परिक्रमा करने वाला कौन सा ग्रह आपका है? तो आंसर हो जाएगा बुध। सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा करने वाला ग्रह बुध है आपका। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। आइए समझ लेते हैं अन्य प्रश्नों को। बुध ग्रह सब सर्वाधिक तापांतर वाला ग्रह कहा जाता है क्योंकि इन उच्च ताप और निम्न ताप को मिलाकर कितना बनता है? 560 डिग्री टेम्परेचर बनता है, इसीलिए इसे तापांतर वाला ग्रह भी कहा जाता है। आपसे पूछेंगे सौरमंडल में वो कौन सा ग्रह है जिसका अधिक तापांतर देखने को मिलता है? तो 560 डिग्री किसका देखने को मिलता है? तो बुध ग्रह का। अब मंगल में जीवन संभव नहीं है क्योंकि रातें कैसी होती हैं? ठंडी, और दिन कैसे होते हैं? गर्म होते हैं। आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। अब इम्पोर्टेंट बात है, सूर्य के सबसे निकट दूसरा ग्रह कौन सा है? तो शुक्र, यानी शुक्र क्या है? इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? वीनस बोलते हैं। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे बोलते हैं? सो शुक्र को या वीनस को। इसे भागनी ग्रह भी बोलते हैं और साथ ही साथ पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह भी शुक्र को कहा जाता है। अब सबसे इम्पोर्टेंट, इसे सुबह का तारा, सांझ का तारा, मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी बोला जाता है वीनस को। अच्छी गति इनकी कितनी है? तो दोस्तों इनकी 35 किलोमीटर पर सेकंड है। ये बात इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सी ओ टू बासठ परसेंट यहाँ उपस्थित है। सर्वाधिक ताप दाब वाला ग्रह किसे कहा जाता है? तो ये शुक्र को कहा जाता है, इसीलिए इस ग्रह को प्रेशर कुकर की दशा वाला ग्रह कहा जाता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए, प्रेशर कुकर की दशा वाला ग्रह किसे कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह को। अब कौन कौन देशों ने इस पर अभियान किए? तो मेरिनर टू अभियान हुआ इस पर, मंगलयान, मंगलयान। और सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है दोस्तों? तो शुक्र ग्रह सर्वाधिक गर्म ग्रह की श्रेणी में आता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आइए समझते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। अब पृथ्वी की स्थिति क्या है दोस्तों? पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी का सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है, पृथ्वी का आकार कैसा है? तो पृथ्वी ना तो गोल है, जबकि इसका आकार कैसा है? जियोइड। कैसा है? जियोइड। जियोइड आकार किसका है? तो पृथ्वी का। पृथ्वी गोल है, ये बात किसने कही थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पृथ्वी गोल है, ये बात कही थी अरस्तु ने। आपको याद रखना है दोस्तों, अरस्तु ने क्या कहा था? पृथ्वी गोल है। एग्जाम में सीधा प्रश्न पूछते हैं, कक्षीय झुकाव कितना है आपके पृथ्वी का? तो साढ़े तेईस डिग्री आपका है, साढ़े तेईस डिग्री कक्षीय झुकाव है, ये इंपॉर्टेंट बात है। और पृथ्वी का भूमध्य रेखा पर व्यास कितना है दोस्तों? पृथ्वी का भूमध्य रेखा पर व्यास आप समझ लीजिए, किसी भी पृथ्वी को अगर बीच भाग में जो काल्पनिक रेखा खींची जाती है, इक्वेटर जिसे बोलते हैं या भूमध्य रेखा बोलते हैं, जिसका व्यास है बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लगा लीजिए। और ध्रुवों पर पृथ्वी का व्यास कम हो जाता है, बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर हो जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। पृथ्वी का क्षेत्रफल कितना है? ये इक्यावन करोड़ किलोमीटर इसकी दूरी है पृथ्वी के क्षेत्रफल की। साथ ही साथ पृथ्वी का स्थलखंड कितना है? पृथ्वी पर आपको पता है पानी सर्वाधिक है, जबकि स्थलखंड उनतीस दशमलव साढ़े उनतीस परसेंट या उनतीस दशमलव पाँच परसेंट पृथ्वी का स्थलखंड है।
सूर्य से पृथ्वी की दूरी आपको हम बता ही चुके हैं पंद्रह करोड़ किलोमीटर, जबकि पृथ्वी पर जल इकहत्तर परसेंट पाया जाता है, या अगर किलोमीटर में बात करें तो साढ़े छत्तीस परसेंट। कितना? साढ़े छत्तीस परसेंट पृथ्वी का क्या है? तो पृथ्वी पर जल उपस्थित है, या नहीं साढ़े छत्तीस दशमलव पाँच करोड़ किलोमीटर मतलब किलोमीटर दूरी है और इकहत्तर परसेंट जल है। अब आइए बात कर लेते हैं मंगल ग्रह की। दोस्तों मंगल ग्रह आपके लिए क्यों खास है? क्योंकि ये आंतरिक या पार्थिव ग्रह कहे जाते हैं। सौर मंडल में सूर्य से दूरी के क्रम में चौथे नंबर पर, आकार में सातवें स्थान पर आते हैं। यानी दूरी के क्रम में चौथा नंबर है, यानी दूरी में चौथा नंबर, जबकि आकार में सातवें स्थान पर है। सूर्य से दूरी कितनी है? बाईस दशमलव उन्यासी करोड़ किलोमीटर, बाईस दशमलव उन्यासी करोड़ किलोमीटर। और मंगल ग्रह का घूर्णन काल कितना है दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, चौबीस घंटे सैंतीस मिनट तेईस सेकेंड। जैसे मंगल ग्रह का परिक्रमण काल छः सौ सतासी दिन है। कितना है? छः सौ सतासी दिन। मंगल ग्रह पर सर्वाधिक पचानवे परसेंट क्या पाया जाता है या कौन सी गैस उपस्थित है दोस्तों? तो ये बात याद रखनी है आपको, पचानवे परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड मंगल ग्रह पर उपस्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लगा लीजिए। आइए आपसे बात कर लेते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न की। फीमोस और डीमोस मंगल ग्रह के क्या हैं? उपग्रह हैं। फीमोस एवं डीमोस मंगल ग्रह के क्या कहलाते हैं दोस्तों? उपग्रह कहलाते हैं या सैटेलाइट कहलाते हैं। और दो ही उसके उपग्रह हैं मंगल ग्रह के, फीमोस और डीमोस। आंसर हो जाएगा आपका। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात, इसको अक्षीय कोण कितना है? इसका अक्षीय कोण पच्चीस डिग्री है, जिसके कारण ये पृथ्वी के समान इसमें क्या देखने मिलता है? ऋतु परिवर्तन देखने मिलता है। कौन से ग्रह पर ऋतु परिवर्तन देखने को मिलता है? तो मंगल ग्रह पर। और अक्षीय झुकाव, अक्षीय कोण कितना है? तो पच्चीस डिग्री, जबकि पृथ्वी का अक्षीय कोण कितना है? तो साढ़े तेईस डिग्री। ये बात आप समझ चुके हो। मंगल ग्रह पर सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत देखने को मिलता है, ओलंपस मीन्स इसे कहा जाता है, ओलंपियस मीन्स कहा जाता है इसको। मंगल ग्रह पर सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत उपस्थित है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ओलंपस मीन्स। मंगल ग्रह पर अमेरिका में पाथफाइंडर मंगल ग्रह मंगलयान किसने किया? तो भारत ने। मंगल ग्रह पर कौन सा यान भारत ने भेजा? तो मंगलयान भेजा था, जबकि अमेरिका ने कौन सा यान भेजा था? पाथफाइंडर। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात करते हैं, कक्षीय झुकाव पच्चीस डिग्री, ये बात हम लोग समझ चुके हैं। और ये किस श्रेणी में? क्षुद्र ग्रह ने अवान्तर ग्रह इन्हें कहा जाता है क्या दोस्तों? तो इन्हें पार्थिव ग्रह अवान्तर ग्रह कहा जाता है मंगल को। अब इसके बाद क्या है दोस्तों, बृहस्पति ग्रह के मध्य में ये किसके? मंगल और बृहस्पति ग्रह के मध्य में स्थित कौन सा ग्रह है आपका? तो दोस्तों आपको पता है क्षुद्र ग्रह की पेटी है, ये इंपॉर्टेंट बात है। क्षुद्र ग्रह कहाँ कहाँ, क्षुद्र ग्रह अवान्तर ग्रह और आपके कौन से जोवियन ग्रह के मध्य में जो पट्टी पाई जाती है उन्हें क्षुद्र ग्रह बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं? एस्टेरॉयड कहा जाता है या क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं।
ये भी परिक्रमा करते हैं, यानी एस्टेरॉयड किसकी परिक्रमा करते हैं? तो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। यहाँ पर किसके भंडार हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट, निकिल और प्लेटिनम ने क्षुद्र ग्रहों में बहुत ही भारी मात्रा में उपलब्ध है। और एक पुस्तक लिखी है mining the sky, John S Lewis ने। किसने लिखी है दोस्तों? Mining the sky John S Lewis ने लिखी है। और ये किसके विषय में है दोस्तों? तो क्षुद्र ग्रह एस्टेरॉयड के विषय में। तो दोस्तों हम लोगों ने मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्नों को समझा और नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।